साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग UPPCS 2023 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए टेस्ट सीरीज़ देख रहे हैं और ये जो टेस्ट सीरीज़ हम लोग देख रहे हैं ध्येय आईएएस कोचिंग संस्था के द्वारा जो टेस्ट सीरीज कराई गई है उसका टेस्ट नंबर तीन को यहाँ पर हम लोग देखेंगे। इसके शुरुआत के 75 क्वेश्चन को हम लोग इसके फर्स्ट पार्ट में कवर कर चुके हैं। अब बचे हुए शेष 75 क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। तो 76 नंबर क्वेश्चन जो है आपका वो है कि तृतीयक प्रतिजन डीपीटी बच्चों को दी जाती है बचाव के लिए। किसके बचाव के लिए दी जाती है? तो ये आपका जो है रोहिणी, कुकुर खांसी, टिटनस से बचाव के लिए दी, दी जाती है। ठीक है, आपका रोहिणी मतलब हो गया आपका डिप्थीरिया। ठीक है, तो देखिए डिप्थीरिया, काली खांसी या, या जिसे कुकुर खांसी भी कहते हैं तथा टिटनस के बचाव हेतु तो नवजात शिशु को डीपीटी वैक्सीन दी जाती है। और ये तीनों जो है जीवाणुजन बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं। आगे बात करते हैं, निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी होती है, किसकी वजह से होती है? तो ये जो है आपका ट्रिपेनोसोमा नामक एक कोशिकीय जीव के वजह से होती है। इस जीव का, इस जीव का वाहक व द्वितीयक पोषक जो है वो सीसी नामक मक्खी है। यह तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है और रोगी को इसमें क्या होती है, नींद नहीं आती था, बुखार बना रहता है। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए अमीर खुसरो का जन्म जो है वो एटा में हुआ था, एटा, एटा में होता है बारह सौ तिरपन में। और इसके अतिरिक्त मिर्जा गालिब का जन्म जो है ये आगरा में हुआ था, तो ये भी सही है। मिर्जा गालिब उर्दू एवं फारसी भाषा के महान शायर रहे हैं। जोश का जो जन्म है ये मलिहाबाद, जोश मलिहाबादी ये जो है उर्दू के प्रख्यात शायर रहे हैं। इनका मूल नाम जो है सबीर हसन खां था। इनका जन्म स्थान जो है मलिहाबाद रहा है। और राम प्रसाद बिस्मिल जो है इनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे, एटीन नाइन्टी सेवन में शाहजहांपुर में हुआ था, ना कि प्रयागराज में। ठीक है, तो इनका जन्म शाहजहांपुर में हुआ था, प्रयागराज में नहीं, तो डी वाला आपका सुमेलित नहीं है। आगे बात करते हैं, चुनारगढ़ में अनूप वेदिका है जिनकी वेदिका है जिनकी वह किसकी चुना, ये अनूप वेदिका किसकी चुनारगढ़ में? तो ये जो है आपकी भ्रतु, भर्तृहरि की ये जो है अनूप वेदिका है। आगे बात करते हैं, अस्सी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। यूपी को समय समय पर दिए गए नामों को संबोधित वर्षों से सुमेलित करना, कूट की सहायता से उत्तर प्राप्त करें। तो देखिए सुमेलित करते हैं इसको। उत्तर पश्चिमी नाम कब था ये? 1836 तक, 1836 तक, तो चार से मिला दीजिए। आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत अठारह तीन से मिला दीजिए। संयुक्त प्रांत नाम होता है आपका उन्नीस सौ सैंतीस में, दो से मिला दीजिए। उत्तर प्रदेश 1950 में, एक से मिला दीजिए। तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक आपका सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से किस एक में निगम नहीं है? ठीक है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल सत्रह नगर निगम हैं, सत्रह नगर निगम है, जिसमें आपका बस्ती जिले में नगर निगम नहीं है। ठीक है, सत्रह कौन कौन से एक बार नाम सुन लीजिए। आगरा, अलीगढ़, अयोध्या, बरेली, फिरोजाबाद, गाजियाबाद, गोरखपुर, झांसी, कानपुर नगर, कानपुर, लखनऊ, मथुरा, मेरठ, मुरादाबाद, प्रयागराज, शाहजहांपुर और वाराणसी। बस्ती जो है नगर निगम के अंतर्गत नहीं बल्कि नगर परिषद के अंदर, वो नगर पालिका परिषद के तहत आता है। आगे बात कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना की गई, कब की गई? वर्ष 1974 में, 1974 में वाणिज्यिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए इसकी स्थापना की गई। उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पर स्थित है? तो ये कानपुर में है। कहाँ पर है? कानपुर में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एट्टी टू में। अगला है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों का भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सही अवरोही क्रम हमें बताना है, बड़े से छोटे के क्रम में बताना है। तो देखिए इनमें सबसे बड़ा आपका, देखिए डी वाले ऑप्शन देखिए वाराणसी सबसे बड़ा है क्षेत्रफल के मामले में, फिर गौतम बुद्ध नगर आता है, फिर बागपत है, फिर उससे छोटा संत रविदास नगर है। तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, 85 नंबर क्वेश्चन। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर में 2001 से 2011 तक में कितनी वृद्धि हुई? तो ये कुल ग्यारह दशमलव चार एक प्रतिशत की, ग्यारह दशमलव चार एक प्रतिशत की वृद्धि हुई। देखिए 2011 में उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर कितनी रही है? 67.68% रही थी, जबकि 2001 में ये 56.27% थी। अगला है, दो सूचियां दी गई हैं, इन्हें हमें मिलाना, इन्हें हमें सुमेलित करना। तो देखिए सोनभद्र किसके लिए फेमस है? तो सोनभद्र जो है आपका चूने के पत्थर के लिए, चार से मिलाइए। प्रयागराज जो है शीशे वाली बालू के लिए, तो तीन से मिलाइए। ललितपुर जो है ललितपुर तांबे के लिए, दो से मिला दीजिए। और Mirzapur non plastic fire clay के लिए वन से मिला दीजिए। तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक अर्थात बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लाल मिट्टियां पाई जाती हैं, लाल मिट्टियां पाई जाती हैं तो कहाँ पाई जाती हैं? ये आपका मिर्जापुर और झांसी में लाल मिट्टियां, तो झांसी, मिर्जापुर और सोनभद्र के ऊपरी पठारों में पाई जाती हैं। निम्नलिखित में से कौन से जनपद मध्य गंगा नहर से लाभान्वित हुए हैं? मध्य गंगा नहर से लाभान्वित हुए हैं। तो देखिए कौन कौन से हुए हैं, तो इससे जो है आपके मथुरा, अलीगढ़ और हाथरस, मथुरा, अलीगढ़ और हाथरस जो है ये लाभान्वित हुए हैं।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी एक उत्तर प्रदेश से होकर नहीं गुजरती? कौन सी एक उत्तर प्रदेश से होकर के नहीं गुजरती है? तो देखिए यहाँ से गंगा, रामगंगा, यमुना गुजरती है, परंतु झेलम यहाँ से नहीं गुजरती है। झेलम नदी यहाँ से नहीं गुजरती। इसका उद्गम स्थल जो है झेलम का, वो जम्मू कश्मीर का शेषनाग या बेरीनाग है। और भारत में इसकी कुल लंबाई कितनी है? 724 किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 90 देखते हैं। फिर से दो सूचियां हैं, नगर और हवाई अड्डों को, इन्हें हमें सुमेलित करना है। तो देखिए लखनऊ में कौन सा हवाई अड्डा है? लखनऊ में अमोशी है, मतलब तीन से मिलाइए। वाराणसी में बाबतपुर है, वन से मिलाइए। कानपुर में चकेरी है, आप चार से मिलाइए। आगरा में अमोशी है, तीन से, एक सेकंड, आगरा में जो है खेरिया है, दो से मिलाइए। तो three one four two, three one four two अर्थात डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए आल्हा महोबा में, रशिया बरसाना, कजरी मिर्जापुर, परंतु बिरहा जो है ये कन्नौज की नहीं बल्कि पूर्वी उत्तर प्रदेश की प्रसिद्ध गायन परंपरा है। कन्नौज पश्चिम में आता है, तो बिरहा जो है पूर्वी उत्तर प्रदेश की प्रसिद्ध गायन, गायन परंपरा है। इसमें अधिकांशतः वीर रस के गीत गाए जाते हैं। तो डी वाला जो है आपका सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से किसने लखनऊ के सांस्कृतिक क्रियाकलापों में योगदान नहीं दिया था? बिंदादीन, उस्ताद दुल्हे खां और इलियास खां ने दिया है, परंतु इसमें मेहदी का योगदान नहीं है। देखिए बिंदादीन जो है कथक के उस्ताद थे, उन्होंने सनदपिया नामक ठुमरी की बंदिशें भी तैयार की थी। आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 93, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या होता है? जहां राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र भी विद्यमान हो, उसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 94 को देखते हैं। पोषकीय सस्टेनेबल पर्यटन का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य क्या है? सांस्कृतिक अखंडता और पारिस्थितिकी प्रक्रियाओं को बनाए रखते हुए पर्यटन और पर्यावरण प्रबंधन करना। तो अर्थात सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत में पट्टेदारी सुधार के उपायों के संदर्भ में कौन सा या से कथन जो है वो सही है? तो देखिए लगान की, लगान का विनियमन करना, अवधि की सुरक्षा, पट्टेदारी का स्वामित्व की, पट्टेदारी पर स्वामित्व की घोषणा, ये सभी जो हैं इन सुधार उपायों में शामिल रहे हैं। अर्थात one two three D option सही हो जाएगा। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से वितरित अनाज पर कीमत बढ़ाने का उद्देश्य क्या है? सार्वजनिक पीडीएस सिस्टम से वितरित अनाज पर कीमत बढ़ाने का उद्देश्य क्या है? तो इस योजना में निहित उपादान जो सब्सिडी है उसके भार को, को कम किया जा सके। सी ऑप्शन। न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारक कौन होता है? तो इसका मूल्य निर्धारक जो है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग होता है। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग।
Commission for agriculture cost and prices, ठीक है। देखिए, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग जो है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय का एक संलग्न कार्यालय है। कृषिगत उपजों की कीमतों पर सलाह देने के लिए इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में कृषि मूल्य आयोग नाम से की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ पचासी में इसका नाम बदल करके कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया। 98 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन अब भारत में तेल की कीमतों का निर्धारण करता है? तो तेल कंपनियां, ये बाजार पे छोड़ दिया गया, तो तेल कंपनियां अब इसका निर्धारण करती हैं। तेल कंपनियों द्वारा ईंधन कीमतों की दैनिक आधार पर समीक्षा की जाती है। 99 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, कच्छ की खाड़ी में स्थित कांडला बंदरगाह भी है, निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कांडला जो है ये निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र export processing zone E P Z, E P Z जो है ये वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ, नाइनटीन सिक्सटी फाइव में कांडला गुजरात में स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य देश से निर्यात वस्तुओं के लिए उपयुक्त वातावरण तैयार करना था। आगे बात करते हैं, दो सूचियां दी गई हैं उद्योग और उत्पादक केंद्रों की, इसे हमें सुमेलित करना है। जूट का उद्योग कहाँ पे है? टीटागढ़, जूट के सामान के लिए टीटागढ़। तथा चार से रेशमी वस्त्र बेंगलुरु, तीन से मिलाइए। ऊनी वस्त्र लुधियाना, दो से मिलाइए। ऊनी कालीन भदोही, वन से मिलाइए। तो आपका हो गया फोर थ्री टू वन, अर्थात बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत सरकार की राजकोषीय नीति की निम्न में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है? भारत सरकार की राजकोषीय नीति का कौन सा एक उद्देश्य नहीं है? तो देखिए, पूर्ण रोजगार, मूल्य स्थिरता, धन तथा आय का न्यायोचित वितरण, ये सभी है, परंतु अंतरराज्यीय व्यापार का नियमन करना जो है ये राजकोषीय नीति का उद्देश्य नहीं है, अर्थात सी ऑप्शन। राजस्व घाटे की अपेक्षा, राजस्व रेवेन्यू डेफिसिट की अपेक्षा राजकोषीय फिस्कल डेफिसिट सदैव क्या रहेगा? तो ये जो रहेगा सदैव अधिक रहेगा। राजस्व घाटे की अपेक्षा राजकोषीय घाटा सदैव अधिक रहेगा। देखिए, राजस्व घाटा जो है कुल राजस्व प्राप्तियों एवं राजस्व व्यय का अंतर होता है, जबकि राजकोषीय घाटे में कुल प्राप्तियों एवं कुल व्यय के साथ साथ, कुल प्राप्तियों और कुल व्यय के साथ जितना प्राप्त कर रहे हो जितना व्यय कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, के साथ सरकार की देयताओं का सम्मिलित किया जाता है। मतलब कितनी उस पर अभी देने के लिए एक तरीके से देयता बची हुई है तो उसको भी सम्मिलित किया जाता है। तो राजस्व घाटे की अपेक्षा जो है राजकोषीय घाटा इस वजह से क्या हो जाएगा, सदैव अधिक हो जाता है। आगे बात करते हैं, सामान्य रूप से भारत में प्रति पांच वर्ष बाद वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है। वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है किसके लिए? तो ये केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्यों के अंश निर्धारित करने के लिए की जाती है, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत, ठीक है, और राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है।
इसका गठन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 104 देखते हैं। निम्नलिखित में से किस पर कोई आयकर छूट नहीं है? किस पर कोई आयकर छूट नहीं है? तो देखिए, किसान विकास पत्र, देखिए किसान विकास पत्र पर कोई छूट नहीं है। राष्ट्रीय बचत पत्र, लोक भविष्य निधि, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस योजना में निवेश पर निश्चित सीमा तक आयकर में छूट प्राप्त, जबकि किसान विकास पत्र में ब्याज से हुई आय पर टैक्स देना होता है। आगे बात करते हैं, भारत में निम्नलिखित पाँच वर्षीय योजनाओं में किसका मुख्य ध्येय जो है संपोषणीय वृद्धि था? तो किसका था? जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी उसका। तीव्रतर धारणीय एवं अधिक समावेशी विकास शीर्षक, अर्थात इंग्लिश में कहें तो faster sustainable and more inclusive growth, ये बारहवीं पंचवर्षीय योजना का थीम था। इसका कार्यकाल 2012 से 2017 तक था। भारत में कुल 12 पंचवर्षीय योजनाएँ रही, क्योंकि उसके बाद जो है इसे समाप्त कर दिया गया, क्योंकि योजना आयोग की जगह पे नीति आयोग आ जाता है 1 जनवरी 2015 से। आगे बात करते हैं, दो सूचियां फिर दी हैं। 106 नंबर क्वेश्चन में पंचवर्षीय योजना और विकास मॉडल उसका क्या रहा है उसको सुमेलित करना है। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना का विकास मॉडल जो रहा है वो हैरोल्ड हैरोड डोमर मॉडल रहा है। हैरोड डोमर मॉडल दो से मिला दीजिए। द्वितीय का महालनोबिस मॉडल मतलब चार से मिलाइए, और तृतीय का जो रहा है एस चक्रवर्ती मॉडल अर्थात वन से मिला दीजिए। चतुर्थ का जो है वो आपका अशोक रुद्र मॉडल अर्थात तीन से मिला दीजिए। तो two four one three, two four one three अर्थात बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 107 पे। बीस सूत्री आर्थिक कार्यक्रम सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया था, किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? इसे वर्ष 1975 में, वर्ष 1975 में। देखिए, कृषि औद्योगिक उत्पादन को बढ़ावा देना, गरीबी, साक्षरता, आम आदमी के जीवन गुणवत्ता में सुधार तथा आय की समान असमानता को दूर करने के उद्देश्यों के साथ बीस सूत्री कार्यक्रम वर्ष 1975 में प्रारंभ किया गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं, अभिकथन और कारण वाला प्रश्न है। तो देखिए, अभिकथन है कि ऑपरेशन ट्विस्ट के अंतर्गत आरबीआई एक ही समय में अल्पकालीन प्रतिभूतियों को बेचकर दीर्घकालीन प्रतिभूतियों को खरीदता है। कथन सही है, कारण इस ऑपरेशन का मुख्य उद्देश्य दीर्घकालीन निवेश को बढ़ाना है। तो दोनों ही सही हैं और व्याख्या भी हो रही है। और यहां ध्यान रखिएगा कि दीर्घकालीन निवेश को बढ़ावा देने के लिए ऑपरेशन ट्विस्ट नामक मौद्रिक नीति का प्रयोग भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जुलाई 2020 में शुरू किया गया था। तो यहां पर ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 109 पर। भारत में कागजी मुद्रा प्रथम बार कब शुरू की गई? वर्ष अठारह सौ बासठ में, अठारह सौ बासठ में शुरू की गई। ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। थोक मूल्य सूचकांक के मापन में, थोक मूल्य सूचकांक के मापन में निम्न में से किस एक क्षेत्र को सबसे अधिक भार या वेटेज दिया जाता है? तो किसको दिया जाता है? विनिर्मित उत्पाद को, मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट को। देखिए, वर्ष 2017 में थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष 2004-5 से बदल करके 2011-12 कर दिया गया। थोक मूल्य सूचकांक एक मूल्य सूचकांक है जो कुछ चुनी हुई वस्तुओं के सामूहिक औसत मूल्य का प्रतिनिधित्व करता है। इस सूचकांक के मापन में विनिर्मित उत्पाद क्षेत्र को सबसे अधिक भार, भारांश या वेटेज दिया जाता है। सिडबी की स्थापना की गई। सिडबी की स्थापना किस लिए की गई है? तो इसकी स्थापना लघु स्तरीय उद्योगों को वित्त प्रदान करने के लिए इसकी स्थापना भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी की स्थापना 2 अप्रैल 1990, 2 अप्रैल 1990 और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? लखनऊ में है। प्रतिछाया बैंकिंग, शैडो बैंकिंग क्या होती है? तो शैडो बैंकिंग क्या होती है? देखिए, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाओं द्वारा वित्तीय तथा अन्य गतिविधियों को संपन्न करना गैर बैंकिंग मतलब प्रतिछाया शैडो बैंकिंग कहलाता है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा ये। इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम पॉल मैकुले ने, सर्वप्रथम पॉल मैकुले ने वर्ष 2007 में किया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 113 देखते हैं और यह है आपका, निम्न में से कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक के कार्यों में साख नियंत्रण, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक की शिखर संस्था के रूप में या एपेक्स बॉडी के रूप में उनको विनियमित करना, मौद्रिक नीति का निर्माण, ये सभी के सभी हैं, परंतु साख सृजन का कार्य करना इसका कार्य नहीं है। साख सृजन का कार्य वाणिज्यिक बैंकों द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक की आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को कलकत्ता में हुई थी। एक्वेरी एक, एक्चुरीज शब्द किससे संबंधित है? तो एक्चुरीज शब्द जो है आपका किससे संबंधित है? बीमा से, बीमा क्षेत्र से संबंधित है। भविष्य की अनिश्चित घटनाओं के वित्तीय प्रभाव के आकलन हेतु एक्चुरीज शब्द का प्रयोग किया जाता है। यह बीमा क्षेत्र से संबंधित है। भूमि विकास बैंक का कौन सा कार्य सत्य है? तो देखिए, भूमि विकास बैंक का दीर्घकालिक दीर्घकालीन ऋण कृषकों को उपलब्ध कराना, दीर्घकालीन ऋण जो है वो कृषकों को उपलब्ध कराना भूमि विकास बैंक का कार्य है। तो भूमि विकास बैंक दीर्घकालीन ऋण प्रदान करती है, इस बात को याद रखिएगा। भारत में प्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना वर्ष 1920 में पंजाब के झांग में हुई थी। इसका मुख्य कार्य कृषकों को दीर्घकालीन प्रकृति का ऋण उपलब्ध कराना है। क्वेश्चन नंबर 116 देखते हैं, निम्नलिखित में से मानव विकास सूचकांक कौन एक, का कौन सा एक भाग नहीं है? तो देखिए, मानव सूचकांक में जो है तीन पैरामीटर होते हैं। एक है जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, प्रति व्यक्ति आय और सकल नाम निवेश दर, एनरोलमेंट दर जो है वो है, परंतु इसमें स्वास्थ्य एवं पोषण नहीं शामिल है, अर्थात ए वाला इसमें शामिल नहीं है। तो ए ऑप्शन हो गया आपका। सर्वप्रथम वर्ष 1990 में मानव विकास सूचकांक report UNDP, United Nation Development Programme के द्वारा जारी की गई थी। इसका विकास पाकिस्तानी अर्थशास्त्री महबूब उल हक द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं, संगम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या रहा है? संगम योजना का मुख्य उद्देश्य विकलांगों की कल्याण वृद्धि करना रहा है।
इसे, इस संगम योजना का प्रारंभ कब होता है? 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में, 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे किया गया था। इस योजना के अंतर्गत अलग-अलग गांवों में विकलांगों को इकट्ठा किया जाता था तथा उनको पंद्रह हजार रुपये की वित्तीय सहायता दी जाती थी। जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों पर आधारित सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार राज्यों का सही अवरोही क्रम, मतलब बड़े से छोटे की तरफ बढ़ना है, अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए, उत्तर प्रदेश सर्वाधिक जनसंख्या वाला, फिर इसके बाद महाराष्ट्र, फिर बिहार है, फिर आपका पश्चिम बंगाल आता है, तथा ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 119 नंबर क्वेश्चन, जनसंख्या के संदर्भ में निम्न वर्षों में से किस एक को महान विभाजन का वर्ष कहा गया है जिसके पश्चात भारत की जनसंख्या में निरंतर तथा त्वरित वृद्धि दर्ज की गई? वर्ष 1921 को माना जाता है, क्योंकि पहली बार जनसंख्या की दस की वृद्धि दर ऋणात्मक थी। कितनी थी? कितनी थी? Minus zero point three one प्रतिशत ऋणात्मक थी। अगला है जनगणना 2011 के अनुसार भारत में लिंगानुपात क्या है? तो भारत में लिंगानुपात जो है नौ सौ तिरालीस है, नाइन फोर्टी थ्री है, एक हज़ार पे नौ नाइन फोर्टी थ्री है, तो इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है, तो डी ऑप्शन आपका हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रति 100 बालिकाओं जीरो छह वर्ष की संख्या पर बालकों की संख्या सर्वाधिक, मतलब बाल लिंगानुपात जो है वो सर्वाधिक रही है, कहां पर रही है? नहीं नहीं एक सेकंड, 100 बालिकाओं पर की संख्या पर बालकों की संख्या सर्वाधिक रही है, ठीक है, तो मतलब न्यूनतम बाल लिंगानुपात कहां पर रही है? हरियाणा में, 100 बालिकाओं पे 120 लड़के, मतलब यहाँ पे बाल लिंगानुपात कम रहा है, तो सबसे कम हरियाणा में रहा है। भारत की साक्षरता में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि देखी गई कब से कब के बीच में देखी गई? उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के मध्य में। साक्षरता दर में कितनी प्रतिशत वृद्धि होती है? 8.20 की, 8.20 की। इन चार ऑप्शन में से यदि यहीं पे आपका 2001 से 2011 दिया होता तो वो वाला ऑप्शन आपका सही हो जाता, क्योंकि वहां पे 11 पॉइंट समथिंग परसेंट की वृद्धि होती है। पर्यावरण से अभिप्राय क्या है? पर्यावरण से अभिप्राय जो है, देखिए ए ऑप्शन भूमि, जल, वायु, पौधों एवं पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनको इनको चारों ओर से, चारों ओर अस्तित्व में है, सही है ये भी। उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती है, ये भी सही है। भौतिक, जैविकी एवं सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रियात्मक व्यवस्था जो अंतः संबंधित होती है, ये भी सही है। तो सभी के सभी यहाँ पर सही है, डी ऑप्शन। धारणीय कृषि का अर्थ क्या है? धारणीय कृषि का अर्थ क्या है? भूमि को इस प्रकार, भूमि का इस प्रकार प्रयोग कि उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे, यही होती है धारणीय कृषि, sustainable agriculture. UND UNEP United Nation Environment Programme का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो केन्या के नैरोबी में, केन्या के नैरोबी में इसकी स्थापना 1972 में, 1972 में की गई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 126 देख लेते हैं। यह है निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है? कौन संबंधित है? तो देखिए वन नीति, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, औद्योगिक नीति, शिक्षा नीति, ये सभी के सभी इससे संबंधित हैं, अर्थात डी ऑप्शन सभी चारों। ग्रीन वाश, ग्रीन वाश क्या इंगित करता है? ग्रीन वाश जो है पर्यावरण संरक्षण का झूठा वादा करने संबंधित। देखिए ग्रीन वाश उस स्थिति को संदर्भित करता है जहां कोई संगठन उपभोक्ताओं को यह कर, कह करके बरगलाता है कि उसका उत्पाद, उद्देश्य एवं नीतियां पर्यावरण के अनुकूल हैं। अगला है, एक पारिस्थितिकी तंत्र में निम्नलिखित में से कौन कौन प्राथमिक उपभोक्ता है? नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर हमें चुनना है। तो देखिए प्राथमिक उपभोक्ता जो सीधे प्राथमिक उत्पादक से ले रहा है, तो देखिए प्राथमिक उपभोक्ता में आपका चींटी हो गई, हिरण हो गई, चींटी और हिरण आ जाएंगे, जबकि लोमड़ी और बाघ जो है ये चूंकि मांसाहारी हैं तो प्राथमिक उपभोक्ता नहीं होंगे ये। तो यहाँ पर वन टू ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं इसे। तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बायोजियोकेमिकल साइकिल। एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहा जाता है? उसे क्या कहते हैं? उसे पारिस्थितिकी पदछाप कहते हैं। पारिस्थितिकी पदछाप, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट कहते हैं, जिसकी इकाई या पैमाना जो होता है भूमंडलीय हेक्टेयर होता है। तो बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस, इकतीस देखते हैं, वन थर्टी वन। निम्नलिखित में से किस में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है? तो किसमें पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन वायोम में, बायोम में सबसे अधिक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, अभिकथन और कारण वाला प्रश्न है। तो अभिकथन है कि उष्णकटिबंधीय देशों में तितलियों की प्रजातियां सर्वाधिक संख्या में पाई जाती हैं, कारण तितलियां कम तापमान में नहीं रह सकती हैं। तो कथन कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी कर रहे हैं, तो ए ऑप्शन आपका जो है वो सही हो जाएगा। क्योंकि देखिए तितलियां अपने शरीर के तापमान को विनियमित करने में सक्षम नहीं होती, अतः बहुत कम तापमान होने पर वह उड़ान नहीं भर सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, किसी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई हो। कितने वर्षों तक नहीं देखी गई हो? कुल पचास वर्षों तक नहीं देखी गई हो। आगे बात करते हैं, भारतीय राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया 2003 में चेन्नई में। ठीक है, कब किया गया? 2003 में चेन्नई में, तमिलनाडु के चेन्नई में। निम्न में से किससे जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त किया जाता है? जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त किया जाता है आइस कोर, बर्फ की चादर से। बर्फ की चादर या किसी ग्लेशियर को छेद कर प्राप्त बेलनाकार नमूना आइस कोर कहलाता है। इसके द्वारा वातावरण की पिछली संरचना एवं व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। इससे जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त किया जाता है।
Cryogenic indicator. Question number 136 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? देखिए, कार्टोजेना कार्टाजेना प्रोटोकॉल बायोसेफ्टी संबंधित है, स्टॉकहोम सम्मेलन अनवरत जैव प्रदूषक से संबंधित है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत से, क्योटो प्रोटोकॉल जल संरक्षण से संबंधित नहीं है ये, ठीक है। ये जो है जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संरचना अभिसमय से संबंधित है, तो डी ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना के आठ मिशनों में शामिल नहीं है? तो देखिए कौन सा शामिल नहीं है? सौर शक्ति, वनीकरण, अपशिष्ट ऊर्जा परिवर्तन शामिल, परंतु नाभिकीय शक्ति इसमें शामिल नहीं है, नाभिकीय शक्ति शामिल नहीं है। तो जो आठ मिशन हैं, ये 2008 में इसको प्रारंभ किया गया था, जलवायु परिवर्तन राष्ट्रीय कार्य योजना 2008 में लाई गई थी और इसमें कुल आठ मिशन है। कौन कौन से? राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मिशन, विकसित ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन, सुस्थिर निवास पर राष्ट्रीय मिशन, राष्ट्रीय जल मिशन, सुस्थिर हिमालयी पारिस्थितिक तंत्र पर राष्ट्रीय मिशन, हरित भारत हेतु राष्ट्रीय मिशन, सुस्थिर कृषि हेतु राष्ट्रीय मिशन, जलवायु परिवर्तन हेतु राष्ट्रीय रणनीतिक ज्ञान पर राष्ट्रीय मिशन। आगे बढ़ते हैं 138 राजीव गांधी वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है किसके लिए? तो ये शैक्षिक तथा शोध संस्थाओं, वन्य एवं वन्यजीव अधिकारियों को, वन्यजीव संरक्षकों को, ये पर्यावरण संबंधित है, उपरोक्त सभी को दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये जो है आपका हंगुल या कश्मीरी स्टैग से संबंधित है। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी नाइनटीन एट्टी वन में होती है और ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में यह स्थित है। आगे बढ़ते हैं, फ्लाई एश एक प्रदूषक दहन उत्पाद है जो प्राप्त होता है किसके जलाने से? तो ये प्राप्त होता है आपका कोल, पत्थर के कोयले को जलाने से ये प्राप्त होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 141 देखते हैं। यहाँ पे दो सूचियां दी गई हैं, वायु प्रदूषक और प्रभावित अंग, इन्हें हमें सुमेलित करना है। एस्बेस्टस धूल से कौन सा अंग प्रभावित होता है? इससे फेफड़ा प्रभावित होता है, तीन से मिलाइए। शीशे से मस्तिष्क वन, पारे से क्या होता है? उदर, पेट, दो से मिलाइए। कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त धाराएं चार, तो three one two four, three one two four B option आपका सही हो जाएगा। खेती के लिए फसल चक्र का क्या महत्व है? खेती, खेती इससे क्या होता है? इससे उत्पादन में वृद्धि होती है, मृदा की उर्वरता संरक्षित रहती है, मृदा कटाव कम होता है, सभी इसके महत्व हैं तथा डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अम्ल वर्षा होती है, कैसे होती है? बादल के जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषकों के मध्य प्रतिक्रिया के फलस्वरूप जो है वो अम्ल वर्षा रेन मतलब एसिड रेन होती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है? किसे नहीं किया गया है? लता मंगेशकर, पंडित रविशंकर, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, इनको किया गया है, परंतु पंडित जसराज को नहीं किया गया है, ठीक है। पंडित जसराज को भारत रत्न पुरस्कार नहीं दिया गया है। लता मंगेशकर तथा उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को 2001 में, पंडित रविशंकर को 1999 में भारत रत्न दिया गया था। तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नीचे महिलाओं के परंपरागत परिधानों एवं राज्यों की एक सूची दी गई है, इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? देखिए, बोकू ये प्रधान है सिक्किम का, मेखला असम का है, मुंडू जो है ये केरल महिलाओं का है, मुंडू छत्तीसगढ़ का नहीं बल्कि केरल का है, फेरन कश्मीर का। तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं 146 नंबर क्वेश्चन को, दो सूचियां दी गई हैं, क्षेत्र और व्यक्ति, इन्हें हमें सुमेलित करना है। हिंदी साहित्य से रसखान वन, उर्दू से ज्ञानचंद्र जैन, ज्ञानचंद जैन है दो, संगीत एवं नृत्यकला से सविता देवी तीन, चित्रकला से सतीश चंद्र चार। तो one two three four, one two three four अर्थात ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारतीय वास्तुकला में सुर्खी का प्रारंभ हुआ, सुर्खी का प्रारंभ हुआ आपका कुषाणों द्वारा किया गया। देखिए, मथुरा में हुई पांच स्तरों की खुदाई के तीसरे और पांचवें स्तर में सुर्खी के निर्माण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। सुर्खी का प्रयोग कुषाण काल के दौरान प्रारंभ हुआ था। सुविख्यात ठुमरी गायिका गिरजा देवी का संबंध किससे रहा है? तो इनका संबंध बनारस घराने से रहा है। किससे? बनारस घराने से रहा है। ये शास्त्रीय और उपशास्त्रीय संगीत का गायन करती थी। 24 अक्टूबर 2017 को कोलकाता में इनका निधन हुआ था गिरजा देवी का। चित्रगुप्त स्वामी मंदिर, जिसे चित्रगुप्त का एकमात्र मंदिर माना जाता है, ये कहाँ पर है? तो ये कांची में है। ठीक है, कहाँ पर है? कांची में है ये। चित्रगुप्त को कायस्थों का देवता तथा यमराज का सहायक भी कहा जाता है। निम्नलिखित हिंदी रचनाओं में से कौन सी पहले लिखी गई थी? कौन सी इसमें से पहले लिखी गई थी? देखिए, इंद्रावती जो है ये 1744 में नूर मोहम्मद ने लिखी थी, 1744 में। पद्मावत जो है 1540 में मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखी थी। मधुमालती जो है 1543 में मंजन ने लिखी थी, मंझन ने। और मृगावती, मृगावती जो है 1503 में, 1503 में कुतुबुन ने, कुतुबन ने लिखी थी, कुतुबन ने। तो सबसे पहले यही लिखी गई थी 1503 में, इन चारों में। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।